दोस्तों, ये कहानी आपका सोचने का नज़रिया बदल देगी। आखिर क्या होता है आत्मसम्मान? आत्मसम्मान और कुछ नहीं बल्कि खुद अपने हमारे बारे में हमारी सोच है। अपने बारे में हमारी जो राय होती है उसका हमारी काम करने की शक्ति, रिश्तों, माँ बाप के रूप में हमारी भूमिका, ज़िंदगी में हमारी उपलब्धियों, यानी हर चीज़ पर काफ़ी गहरा असर पड़ता है। दोस्तों, मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ आत्मसम्मान से जुड़ी एक कहानी। एक भिखारी एक स्टेशन पर कुछ फूल आदि लेकर बैठा हुआ था। एक सभ्य युवा बिजनेसमैन वहां से गुजरते हैं और उन्होंने भिखारी के कटोरे में 200 रुपये डाल दिए, लेकिन उन्होंने कोई भी फल या फूल नहीं लिया। उसके बाद वह बिजनेसमैन ट्रेन में बैठ जाता है। ट्रेन के डिब्बे का दरवाज़ा बंद होने ही वाला था कि अचानक बिजनेसमैन ट्रेन से उतरकर भिखारी के पास लौटता है और कुछ फल फूल उठाकर बोला, मैं कुछ फल लूँगा, इनकी कीमत है। आखिरकार तुम भी एक व्यापारी ही हो और मैं भी। उसके बाद वह तेज़ी से ट्रेन में चढ़ गया। लगभग एक साल बीत जाने के बाद वह बिजनेसमैन एक पार्टी में जाता है जहां बड़े बड़े बिजनेसमैन आए हुए थे। वह भिखारी भी वहां पर सूट और टाई पहने हुए मौजूद था। भिखारी ने उस बिजनेसमैन को पहचान लिया और वह उसके पास जाकर बोला, शायद आप मुझे नहीं पहचान रहे हैं, लेकिन मैं आपको पहचानता हूँ। उसके बाद उसने एक साल पहले घटी घटना का जिक्र किया। बिजनेसमैन ने कहा, तुम्हारे याद दिलाने पर मुझे याद आ रहा है कि तुम भीख मांग रहे थे, तुम यहाँ सूट और टाई में क्या कर रहे हो? भिखारी ने जवाब दिया, आपको शायद मालूम नहीं कि आपने मेरे लिए उस दिन क्या किया। मुझे दान देने के बजाय आप मेरे साथ सम्मान के साथ पेश आए। आपने फूल उठाकर कहा, इनकी कीमत है, आखिरकार तुम एक व्यापारी हो और मैं भी। आपके जाने के बाद मैंने सोचा, मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ, मैं भीख क्यों मांग रहा हूँ। मैंने अपनी ज़िंदगी को संवारने के लिए कुछ अच्छा काम करने का फैसला किया। मैंने अपना झोला उठाया और काम करने लगा। आज मैं आपके सामने आपके बराबर मौजूद हूँ। मुझे मेरा सम्मान लौटाने के लिए मैं आपको धन्यवाद देता हूँ। उस घटना ने मेरा जीवन बदल दिया। दोस्तों, अंत में इस कहानी से हमें क्या सीखने को मिलता है और भिखारी की ज़िंदगी में क्या बदलाव आया? बदलाव यह आया कि उसका आत्मसम्मान जाग गया और उसके साथ ही उसकी कार्य क्षमता भी बढ़ गई। हमारी ज़िंदगी में भी आत्मसम्मान इसी तरह का जादुई असर डालता है। यह आत्मसम्मान एक ऐसा एहसास है जो अच्छाई को समझने और उस पर अमल करने से पैदा होता है। आपको इस कहानी को सुनकर कैसा लगा, नीचे कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं।